Everybody, in this lecture we'll be discussing Google Sheets and we'll discuss how to format one or more cells. तो सबसे पहले आप शीट्स में जाएं, जो हमने लास्ट क्लास में शीट क्रिएट की थी हम उसमें जाएंगे। उसमें जाने के बाद आप किसी भी सेल पे क्लिक कर सकते हैं। जब आप किसी सेल पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि वो सेल जो है ब्लू से हाईलाइट हो चुका है। सेल कैसे बनता है? रोज़ और कॉलम को मिला के क्या बन जाता है? एक सेल बन जाता है। हमें पता है कि जो बी है ये हमारा कॉलम है और फाइव हमारा रो है, तो इस सेल को कैसे लिखा जाएगा? इस सेल को लिखा जाएगा बी फाइव। तो ये क्या है इसका सेल एड्रेस। अब अगर हम बात करें एक रेंज ऑफ सेल्स की, तो अगर आप इस ब्लू डॉट पे क्लिक करेंगे और इसको स्क्रॉल करेंगे नीचे को, तो आप देख सकते हैं हमने बहुत सारे सेल्स सिलेक्ट कर लिए हैं, वो ब्लू हो गए हैं। इन्हें बोला जाता है रेंज ऑफ सेल्स। तो ये सारे सेल्स एक ही कॉलम के हैं जिसका नाम है बी, पर इसका स्टार्टिंग रो क्या है फाइव और इसका एंडिंग रो क्या है फोर्टीन। तो इसे बोला जाएगा रेंज ऑफ सेल्स और उनका एड्रेस क्या रहेगा B five colon B fourteen. तो ये तरीका है जब आप रेंज ऑफ सेल्स को डिनोट कर रहे हैं, तो B five colon B fourteen. अब हमने क्या करना है, हम टेक्स्ट एंटर करना सीखते हैं। तो मैंने एक सेल सिलेक्ट कर लिया है, आप नीचे देख सकते हैं कि मेरे पास एक फॉर्मूला बार है, इसे बोला जाता है फॉर्मूला बार और डिनोट किया जाता है एफ एक्स से। इसमें लिखा है एंटर टेक्स्ट और फॉर्मूला। तो यहाँ पे या तो आप कोई टेक्स्ट एंटर कर सकते हैं न्यूमेरिकल या अल्फ़ाबेटिकल टेक्स्ट, या फिर आप कोई फॉर्मूला एंटर कर सकते हैं। तो आज हम टेक्स्ट एंटर करेंगे। तो मैंने टेक्स्ट एंटर कर दिया सीरियल नंबर। तो ये सीरियल नंबर टेक्स्ट एंटर करने के बाद मुझे क्या करना होगा, मुझे इस टिक पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही मैं टिक पे क्लिक करती हूँ, मेरा यहाँ पे ये टेक्स्ट सेव हो चुका है। अब देखते हैं ऊपर के कुछ बार्स की ऑप्शन। तो यहाँ पे टिक आ रहा है, टिक मीन्स कि आपने सेव करना है या आप करेक्ट करना चाहते हैं इसको, तो आप टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास एरो, तो ये है अंडू का एरो। अंडू का एरो मतलब कि अगर मैं इस पर क्लिक कर दूँ अंडू के एरो पे, तो जो मैंने टेक्स्ट सेव किया था या लिखा था वो सारा टेक्स्ट क्या हो गया, डिलीट हो गया। अगर मैं नेक्स्ट एरो पे क्लिक करती हूँ, इसे बोला जाता है रीडू। तो अगर मैं इस पर क्लिक करती हूँ तो जो टेक्स्ट मैंने लिखा था वो टेक्स्ट रीअपियर कर गया। तो अंडू पिछले स्टेप को कैंसिल कर देता है और रीडू पिछले स्टेप को रिपीट कर देता है जो मैंने कैंसिल किया है। नेक्स्ट आता है हमारे पास फॉर्मेट। तो फॉर्मेट की ऑप्शन कैसे डिनोट करा जा रही है, ए और बहुत सारी लाइन से। तो लेट्स सी, जब मैं फॉर्मेट पे क्लिक करती हूँ तो मेरे पास एक बहुत बड़ा टेक्स्ट आ जाता है, विंडो आ जाती है। इस विंडो में दो ऑप्शन है, एक है टेक्स्ट और एक है सेल की। तो सबसे पहले टेक्स्ट की ऑप्शन देखते हैं। जब मैं टेक्स्ट के ऑप्शन में फर्स्ट बार को चेक कर रही हूँ तो मेरे पास है bold, italic, underline and strike through. तो बोल्ड की ऑप्शन चेक करते हैं।
Bold, italic, underline, strike through, ये चारों हम चेक करेंगे। अगर मैं, मेरा सेल सिलेक्टेड है, जिस सेल में मैंने टेक्स्ट लिखा है, अगर मैं बोल्ड के ऑप्शन पे सिलेक्ट करती हूँ तो आप देख सकते हैं मेरा टेक्स्ट बोल्ड हो गया है और यहाँ पे ऑप्शन ग्रीन हो चुकी है, मतलब आपने ये सिलेक्ट कर दी है। वैसे ही अगर मैं आई सिलेक्ट करती हूँ तो ये जो टेक्स्ट है वो इटैलिक में चला गया है और यहाँ पे भी ग्रीन हो चुकी है ऑप्शन। नेक्स्ट है, अगर हम इसी सिलेक्टेड सेल पे अंडरलाइन के ऑप्शन कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो मेरा टेक्स्ट है वो अंडरलाइन हो चुका है और यहाँ पे ऑप्शन ग्रीन हो गई है। नेक्स्ट ऑप्शन है स्ट्राइक थ्रू। तो जैसे ही मैं स्ट्राइक थ्रू करती हूँ तो मेरे टेक्स्ट के बीच में से एक लाइन लग जाती है और स्ट्राइक थ्रू का ऑप्शन भी ग्रीन हो जाता है। अगर मुझे इनमें से कोई भी ऑप्शन कैंसिल करनी है तो मैं कैंसिल उस पर फिर से क्लिक करूँगी तो वो ग्रीन से ग्रे हो जाएगा, तो मतलब अब ये टेक्स्ट जो है बोल्ड नहीं रहा। अगर मैं इटैलिक को भी ग्रे कर दूँ तो अब ये टेक्स्ट इटैलिक भी नहीं रहा। अंडरलाइन को भी क्लिक कर दूँ तो ये टेक्स्ट अंडरलाइन भी नहीं रहा और स्ट्राइक थ्रू को भी क्लिक कर दूँ तो ये टेक्स्ट अभी लाइन भी हट गई है। नेक्स्ट बार पे आते हैं। नेक्स्ट बार है अलाइनमेंट बार। अलाइनमेंट बार मतलब पहले तो अगर हम देखें इसको तो आप देख सकते हैं कि आपके पास लेफ़्ट अलाइनमेंट है। लेफ़्ट अलाइनमेंट मतलब जो भी मेरा टेक्स्ट है वो सारा कौन सी डायरेक्शन में होगा, टुवर्ड्स द लेफ़्ट. अगर मैं सेंटर अलाइनमेंट करती हूँ तो आपने नोटिस किया होगा कि टेक्स्ट कहाँ चला गया, सेंटर में चला गया और ग्रीन बटन ये ऑप्शन ग्रीन हो गई, तो इसे बोला जाता है सेंटर अलाइनमेंट। अगर मैं राइट अलाइन कर देती हूँ तो आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट कौन सी साइड चला गया, towards the right side of the cell, और वैसे ही यहाँ पे मेरी राइट साइड की ऑप्शन सिलेक्ट हो गई है राइट अलाइनमेंट की। तो मैंने सेंटर अलाइन कर दिया अपने टेक्स्ट को। अब next part of the alignment bar देखते हैं। इसमें एरो दिखा रहा है, एक लाइन बनी है और एरो दिखा रहा है, तो ये इसका मतलब है कि ये आपको बता रहा है कि टेक्स्ट अगर आपने बिल्कुल ऊपर लेके जाना है तो आप कहाँ ले, अगर यहाँ बिल्कुल टॉप पे लेके जाना है तो फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने सेंटर में लेके आना है तो एरो सेंटर में है, लाइन सेंटर में है और दोनों साइड एरो बने हुए हैं। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है डाउन अलाइनमेंट की, तो सबसे नीचे अगर लाना है तो इसको बोला जाता है फर्स्ट को टॉप अलाइनमेंट, इसे बोला जाता है सेंट मिडिल अलाइनमेंट और इसे बोला जाता है बॉटम अलाइनमेंट। तो ये सारे हमारे पास अलाइनमेंट्स हैं, एक एक करके चेक करते हैं। अभी हमारे पास बॉटम अलाइनमेंट सिलेक्टेड है, तभी हमारा टेक्स्ट जो है वो बॉटम ऑफ द सेल में है। अगर मैं सेंटर पे क्लिक कर देती हूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरा टेक्स्ट कहाँ चला गया है, सेल के बीच में, वर्टिकली बीच में चला गया है और यहाँ पे ऑप्शन भी ग्रीन हो चुकी है। सिमिलरली अगर मैं टॉप अलाइनमेंट सिलेक्ट कर देती हूँ तो यहाँ पे सेल में जो टेक्स्ट था वो कहाँ चला गया है, बिल्कुल टॉप में चला गया है। तो ये हो गई सारी हमारी अलाइनमेंट्स। मैंने इसको सेंटर अलाइन कर दिया है दोनों तरीकों से।
चाहे वो वर्टिकल अलाइनमेंट हो चाहे वो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट हो। अब हमारा टेक्स्ट जो है वो सेल के बिल्कुल सेंटर में आ गया है। नेक्स्ट बार हमारे पास आता है साइज़ बार। तो साइज़ बार में आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है साइज़। आपके पास दो एरोज़ दे रखे हैं, एक नीचे का एरो है एक ऊपर का एरो है। नीचे का एरो मतलब आपका साइज़ क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, और ऊपर का एरो मतलब आपका साइज़ क्या करेगा, इंक्रीज़ करेगा। तो अगर मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट, इस सेल को सिलेक्ट करके नीचे का एरो दबाती हूँ तो आप देख सकते हैं सेल का साइज़, जो टेक्स्ट का साइज़ है वो रिड्यूस हो गया है। वैसे ही अगर मैं ऊपर का एरो दबाती हूँ तो आप देख सकते हैं कि सेल का साइज़ क्या हो गया है, इंक्रीज़ हो गया है, और यहाँ पे वो नंबर भी दे रहा है आपके रेफरेंस के लिए कि ये कौन सा साइज़ हम यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने सेल साइज़ ट्वेल्व सिलेक्ट कर लिया है। अगर अब मैं स्क्रॉल करती हूँ तो टेक्स्ट कलर पे आ जाते हैं। टेक्स्ट कलर के केस में अगर आप इस एरो पे क्लिक करें तो आपके पास बहुत सारे कलर्स आ जा रहे हैं। आप जो टेक्स्ट का कलर चाहते हैं आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। सपोज़ मैंने मरून सिलेक्ट कर दिया तो आपके पास नीचे और शेड्स आ रहे हैं मरून के, darkest shade, lightest shade, whatever shade you like. उस हिसाब से आपके टेक्स्ट का कलर भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो आप कोई भी टेक्स्ट कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन आ रही है फॉन्ट की। तो फॉन्ट में यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट रहता है एरियल, आप इसको चेंज कर सकते हैं। एरो पे क्लिक कीजिए और आप कोई भी फॉन्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका फॉन्ट अगर आप देखेंगे तो आपका फॉन्ट बदल रहा है जैसे जैसे टिक लगता जा रहा है डिफरेंट फॉन्ट्स के आगे। तो हमने एक फॉन्ट सिलेक्ट कर दिया। अब कंडीशनल फॉर्मेटिंग के लिए हम एक डिटेल अलग से वीडियो बनाएंगे तो इसको बाद में देखेंगे। अब आती है नेक्स्ट ऑप्शन टेक्स्ट रोटेशन की। टेक्स्ट रोटेशन मीन्स कि अगर आप चाह रहे हैं कि आप अपने टेक्स्ट को रोटेट करें, तो मैंने इस पर क्लिक किया। अब यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस हैं और आपको सैम्पल भी दे रहा है। टिल्ट अप, टिल्ट अप मतलब आपका ये टेक्स्ट कैसा हो जाएगा, towards the top right corner, tilt down towards the right corner, down bottom right corner. उसी तरीके से स्टैक वर्टिकली अगर मैं सिलेक्ट करूं तो आप देख सकते हैं टेक्स्ट वर्टिकली आ चुका है। अगर हम वापस जाएं टेक्स्ट रोटेशन पे, मैं इसको टिल्ट करूं तो टेक्स्ट टिल्ट हो गया है। बॉटम टिल्ट करूं, टिल्ट डाउन करूं तो फिर टिल्ट हो गया है। रोटेट कर सकते हैं, रोटेट डाउन कर सकते हैं, कस्टम एंगल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कोई भी एंगल डाल दें और उससे आपका text one eighty minus ninety two plus ninety के बीच में ही होना चाहिए। तो मैंने इसको सिक्सटी कर दिया। अब आपका टेक्स्ट क्या है, सिक्सटी डिग्री पे रोटेट हो चुका है। So I can undo the option और जो भी मेरा सेल था उसमें आ जाएगा। अब फॉर्मेट बार में और देखते हैं और क्या है। क्लियर फॉर्मेटिंग हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। अब आ जाते हैं सेल टैब पे। टेक्स्ट टैब तो हमने चेक कर लिया। जब मैं सेल टैब पे जाती हूँ तो मेरे पास सबसे पहला आता है फिल कलर। फिल कलर पे जब मैं क्लिक करती हूँ और अगर मैंने सपोज़ ब्लैक कलर सिलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं टेक्स्ट का जो बैकग्राउंड है वो ब्लैक कलर का हो चुका है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, आप रीसेट भी कर सकते हैं ताकि आपका वापस वाइट कलर में आ जाए। नेक्स्ट है कंडीशनल फॉर्मेटिंग, अगेन हम बाद में चेक करेंगे। अब आते हैं ऑल्टरनेटिंग कलर्स। तो ऑल्टरनेटिंग कलर्स अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे दिखा रहा है कि हर जो रो है या कॉलम है आपका वो डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस में आए, वो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आएगा। तो ए वन ऑलरेडी सिलेक्टेड है। अगर हम यहाँ पे कोलन का साइन लगाएं और ए टेन तक कर दें तो ये क्या हो गई हमारे पास, ये हमारे पास रेंज हो गई। वो लिख भी रहा है ऊपर अप्लाई टू रेंज। तो अगर मैं इस टिक पे क्लिक कर दूंगी तो आप देख सकते हैं कि अब मेरा हर सेल ऑल्टरनेट कलर्स में आ गया है। इसी तरीके से आप चेंज भी कर सकते हैं, आप अंडू भी कर सकते हैं। अगर मैं अंडू कर दूं तो वापस वैसे ही चला गया सेल। अब मेरे पास सारी जो मैंने फॉर्मेटिंग करी थी वो ख़त्म हो गई क्योंकि मैंने अंडू मल्टीपल टाइम्स सिलेक्ट कर दिया। अब आ जाते हैं नेक्स्ट ऑप्शन बॉर्डर पे। तो जब आप बॉर्डर पे आते हैं तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं बॉर्डर के लिए। या तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि हर सेल का एक बॉर्डर हो, या सिर्फ आपकी रेंज का आउटलाइन बॉर्डर हो, या इस तरीके के बहुत सारे बॉर्डर की ऑप्शंस हैं। बॉर्डर का कलर आप वेरी करा सकते हैं, बॉर्डर का स्टाइल आप वेरी करा सकते हैं कि थिकनेस कितनी होनी चाहिए आपके बॉर्डर की। अगर मैं इस थिकनेस को चूज़ करूं और इस पैटर्न को चूज़ करूं तो आप देख सकेंगे कि मेरे सेल में बॉर्डर आ चुका है। So this is all about this cell part. अब एक और चीज़ जो है हमने सीखना है कि रैप टेक्स्ट क्या होता है। तो रैप टेक्स्ट के लिए मैं हम यहाँ आ जाते हैं। यहाँ पे मैंने एक फॉर्मेट जैसा बनाया है। आप देख सकते हैं कि अगर मैं इस सेल एफ वन पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि हमने क्या किया है, name of the student type किया है। बट जब मैं यहाँ देख रही हूँ तो name of the student F और जी में शो हो रहा है। मतलब ये टेक्स्ट तो सेल एफ का है, एफ वन का है, पर ये शो जी और एफ दोनों में हो रहा है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम फॉर्मेट में जाएंगे, सेल की ऑप्शन में जाएंगे और रैप टेक्स्ट की ऑप्शन को सिलेक्ट कर देंगे। जैसे ही हमने रैप टेक्स्ट की ऑप्शन सिलेक्ट करी, मेरा सारा का सारा टेक्स्ट किस में आ गया, एफ वन सेल में अरेंज हो गया। मतलब ये क्या करता है, आपके लंबे टेक्स्ट को अपने ही कॉलम विड्थ के हिसाब से एडजस्ट कर देता है और मल्टीपल रोज बना देता है कॉलम एक ही रो के अंदर। So this is how we use for wrap text. अब एक और चीज़ अगर आप देखेंगे तो ये सब्जेक्ट जो है मैंने यहाँ पे लिखा है इंग्लिश और साइंस, पर जो इनकी हेडिंग है वो सब्जेक्ट सिर्फ एक ही सेल में है, एच वन। अब मैं चाहती हूँ कि ये जो सेटिंग है ये एफ़ और सॉरी जी और एच के बीच में हो, तो मुझे क्या करना होगा, इन सेल्स को मर्ज करना होगा। तो मैं क्या करूँगी, मैं इन दो सेल्स को सिलेक्ट कर लूँगी इस तरीके से। शॉर्टकट के लिए मेरे पास यहाँ पे एक ऑप्शन आ रही है मर्ज की। इस तरीके से ये क्या बता रहा है, मर्ज करने को। तो अगर मैं इस पर क्लिक कर दूँ तो मेरा सेल क्या हो गया, मर्ज हो गया। अब मेरे दोनों जो सेल्स है उनमें एक ही टेक्स्ट है, दैट इज़ सब्जेक्ट. तो ये है सेल मर्ज की ऑप्शन शॉर्टकट से। और अगर आप चाहें तो डिटेल में भी आप कर सकते हैं यहाँ पे मर्ज सेल्स ऑन कर करके। नंबर फॉर्मेट हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि ये किस तरीके से आप कितने सारे डिफरेंट टाइप के फॉर्मेट सिलेक्ट कर सकते हैं। It will be a different lecture all together. अब ये हमने बहुत सारी चीज़ें देख ली कि हम कैसे सेल को फॉर्मेट कर सकते हैं। बाकी की फॉर्मेटिंग हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Thank you and stay tuned for more.